Hello friends, मेरे रोज ग्लो चैनल में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक अमेजिंग सा hair growth ऑयल। यूँ तो मैंने बहुत सारे हेयर ऑयल्स इससे पहले भी अपने वीडियोस में आपके साथ शेयर किए हैं, पर आज जो hair oil मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो आपके scalp के इन्फेक्शंस को फिनिश करने के साथ साथ आपकी dandruff पे भी बहुत अच्छा काम करेगा। और अगर आपके बाल बहुत ज्यादा टूट झड़ रहे हैं या आपके बालों का टेक्सचर अच्छा नहीं है तो उस समस्या को भी hair oil बहुत अच्छे से खत्म करने वाला है। विंटर्स के मौसम में मोस्टली लोगों को dryness की बहुत ज्यादा समस्या होती है। लोगों का ये कहना होता है कि dryness की वजह से हमारे scalp पे बहुत ज्यादा इचिंग होती है। आपने मोस्टली लोगों के मुंह से ये चीज सुनी होगी। तो विंटर्स भर अगर आप इस ऑयल का इस्तेमाल करते हैं तो इचिंग जैसी समस्याओं का सामना आपको विंटर्स में नहीं करना पड़ेगा। और ये hair oil बनाना इतना आसान है, घर के सिंपल से किचन इंग्रेडिएंट से आप इस hair oil को तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको hair oil दिखाती हूँ। ये देखिए, कुछ कोकोनट ऑयल में बनाया था तो ये देखिए जम सा गया है। वैसे भी विंटर्स में आपको हेयर ऑयल्स को गुनगुना करके ही अपनी scalp पे इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये hair oil हमने तैयार किया है। ये hair oil आपकी बाकी समस्याओं को फिनिश करने के साथ साथ आपकी ग्रेइंग की समस्या को भी बहुत अच्छे से फिनिश करने में सक्षम है। जी हाँ, जब आप इस hair oil को रेगुलरली यूज करते रहेंगे ना तो आपकी ग्रेइंग की समस्या भी आप देखेंगे धीरे धीरे करके फिनिश होना शुरू हो गई। तो चलिए भाई देखते हैं किस तरीके से हमने ये hair oil बनाया, क्या क्या यूज किया, सारी डिटेल्स आगे आपके साथ वीडियो में शेयर करती हूँ।
अब देखिए, इस hair oil को बनाने के लिए मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल का। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी कोकोनट ऑयल लिया है। आप अगर मस्टर्ड ऑयल लगाते हो तो आप मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल भी इस ऑयल को बनाने के लिए कर सकते हैं। गैस मैंने लिट कर दी, ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया हाई आंच पे। जब ऑयल गर्म होना शुरू हो गया तो आंच को सिम पे कर दिया और इसमें मैंने डाला एक चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच राई। अब मेथी दाना और अजवाइन ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपके scalp के इन्फेक्शंस को फिनिश करते हैं, आपकी hair growth को बूस्ट करते हैं और राई भी आपकी hair growth को बूस्ट करने के साथ साथ आपकी ग्रेइंग की समस्या को खत्म करते हैं। जब ये सारी चीजें अच्छे से पक जाएं तो आप सबसे लास्ट में इसमें रतनजोत ऐड करेंगे और फाइव टेन मिनट्स इसे पकाने के बाद में आप गैस को बंद कर देंगे और ऑयल को ठंडा कर लेंगे। रतनजोत की वजह से इस ऑयल का कलर बहुत अच्छा आता है। आपके बाल अगर बहुत ज्यादा तेजी से सफेद हो रहे हैं तो ये ऑयल आपकी ग्रेइंग की समस्या को भी काफी हद तक फिनिश करने में हेल्पफुल है। जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसमें five to seven drops rosemary essential oil की ऐड करिए और इसे ठंडा करके आप किसी बॉटल में भर लीजिए।
जब भी आप इससे ऑयलिंग करें, आप इसे गुनगुना ज़रूर करें, खासतौर से विंटर्स के सीज़न में। तो यहाँ इस तरीके से पार्टीशन आपको बालों का कर लेना है और सबसे पहले आपको इस ऑयल को अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से रूट्स में लगाना है। रूट्स में लगाने से क्या होएगा, अंदर आपका एक नरिशमेंट बनना शुरू हो जाएगा आपकी स्कैल्प के अंदर। और जो इन्फेक्शन है ना, वो भी स्कैल्प से ही शुरू होते हैं। dandruff हो गया या इचिंग की समस्या हो गई या dryness की समस्या हो गई। तो आप जब इसे स्कैल्प में लगाएँगे ना तो आपके हेयर रूट से हेल्दी होना शुरू हो जाएँगे। और उसके बाद में स्कैल्प के अंदर लगाने के बाद आप इसे फिंगर टिप्स की हेल्प से पहले बहुत अच्छे से मसाज देंगे और उसके बाद में आप बाहरी हिस्से पे बालों के लगा करके अच्छे से बालों को सुलझा के एक बढ़िया अपनी चोटी बाँध लेंगे और ओवरनाइट आप इसे अपने बालों में लगा रहने देंगे। सुबेरे आप शैम्पू करेंगे। उससे होगा क्या, सारी रात आपकी स्कैल्प को एक नरिशमेंट मिलेगा। आपके बाल जो होते हैं ना, वो बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं अगर आप ऑयलिंग रात के वक्त करते हैं। तो सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप रात के वक्त ऑयलिंग करें।
आपने कितने सिंपल से इंग्रेडिएंट से हमने ये hair oil तैयार किया। यहाँ पे हमने अजवाइन का इस्तेमाल किया है इस hair oil को बनाने के लिए। अजवाइन बहुत अच्छे से आपकी hair growth को बढ़ाती है और आपके scalp पे होने वाले इन्फेक्शंस को फिनिश करने की क्षमता रखती है। बाकी सारे इंग्रेडिएंट जैसे कि राई है, मेथी दाना है, बहुत सिंपल किचन इंग्रेडिएंट्स है जिनका इस्तेमाल करके हमने ये ऑयल तैयार किया। फ्रेंड्स, आप एक बार में एक महीने का बैच बना करके तैयार कर सकते हैं और एक महीना यूज करने के बाद फिर आप नया बैच बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक ही हफ्ते का बैच तैयार किया था, एक बार मैं यूज कर चुकी हूँ और एक हफ्ते का बैच ये तैयार किया था और मैं फिर से नया बैच बनाऊँगी। तो आप भी इसी तरीके से बनाइए और बना के यूज करिए और लगाने से पहले इसे गुनगुना जरूर करिए ताकि ये आपकी scalp को बहुत अच्छे से नरिशमेंट दे। तो ये तो बात हो गई आज के hair oil की। अब आते हैं आज की क्विक टिप पे। बहुत सारे लोगों की ये शिकायत होती है कि सीजन चेंज होते ही हमारे बालों के टूटने झड़ने की समस्याएँ बढ़ गई हैं, हमारी scalp पे तरीके तरीके के इन्फेक्शन शुरू हो गए हैं, हमारे बालों में किसी तरीके का कोई टेक्सचर नहीं है, हमारे बाल स्मूथ नहीं है, शाइनी नहीं है, सॉफ्ट नहीं है। बहुत सारी इस तरीके की समस्याएँ बालों से रिलेटेड होती हैं। तो आज मैं आपके साथ एक टोनर तैयार करने जा रही हूँ जिसे बनाना बहुत आसान है। आपको लेना है एक से डेढ़ गिलास पानी और उसे आपको बॉईल होने के लिए रख देना है हाई आंच पे। जब पानी अच्छे से बॉईल होना शुरू हो जाए तो आंच को सिम कर दीजिए और एक से डेढ़ चम्मच चाय पत्ती, नॉर्मल चाय बनाने वाली चाय पत्ती आप उसमें ऐड कर दीजिए।
आपने कईयों बार सुना होगा कि मेहंदी को घोलने के लिए लोग चाय पत्ती के पानी का इस्तेमाल करते हैं, पर यकीन जानिए चाय पत्ती का पानी सिर्फ मेहंदी को घोलने के लिए नहीं, आपके scalp के इन्फेक्शंस को फिनिश करने के लिए और आपकी hair growth को बूस्ट करने के लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। अब आपको इस पानी को बॉईल करना है 10 से 15 मिनट सिम आंच पे, और जब ये पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तो आप इसे छान के किसी स्प्रे बॉटल में भर लेंगे। साथ ही आप इसमें ऐड कर देंगे दो विटामिन ई के कैप्सूल्स और दो टीस्पून ग्लिसरीन और सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करके आप इसे 15 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। रोजाना रात में सोने से पहले आप इसे अपनी रूट्स में स्प्रे करिए तो आपके बाल टूटने झड़ने बंद हो जाएंगे, scalp के इन्फेक्शंस फिनिश हो जाएंगे और बहुत स्मूथ shiny texture मिल जाएगा आपके बालों को। और साथ ही साथ आप अगर चाहें तो इसे आप अपने शैम्पू में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आप शैम्पू करें उसमें ये वाटर ऐड करें और तब आप अपने बालों में शैम्पू करें, आपको इंस्टेंट रिजल्ट्स मिलेंगे। आपके बालों में एक स्मूथनेस, एक शाइन, एक सॉफ्टनेस तुरंत आपको इंस्टेंटली मिलना शुरू हो जाएगी। तो जरूर ट्राई करके देखिएगा एक क्विक टिप। और अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियोस को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। Take care, bye bye.